नमस्कार मित्रों, एक बार पुनः आपका स्वागत है AGhomeplan में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं वो कौन सी दिशा है जिस दिशा में लेटरिन घर यानी कि टॉयलेट का निर्माण करना सबसे उपयुक्त रहता है। देखिए, जो लेटरिन घर होता है वो घर, दुकान या फैक्ट्री जहां भी आप निर्माण करते हैं वो हमारा अपशिष्ट पदार्थ होता है, यानी कि नेगेटिव एनर्जी होती है। उसका निर्माण आप घर में अगर इधर उधर या ऐसी जगह कर लेते हैं जहां पर नहीं करना चाहिए तो उसके परिणाम काफी घातक और नेगेटिव रहते हैं। जैसा कि इस प्लाट के अकॉर्डिंग आप समझ पाएंगे। मान लीजिए ये जो ब्लू लाइन हमने ड्रॉ कर रखी है ये आपके घर, दुकान या फैक्ट्री किसी का भी आप अपना प्लाट मान सकते हैं। हर प्लाट की अपनी एक दिशा होती है, आप सभी को पता है। जिस भी भूमि पर आप कोई भी निर्माण करते हैं उसकी अपनी एक दिशा होती है। इधर मान लीजिए आपकी पूरब दिशा है, ये आपका कॉर्नर अग्नि कॉर्नर है, ये दक्षिण दिशा यानी कि साउथ है, ये आपका नैऋत्य यानी कि साउथ वेस्ट है, ये आपकी पश्चिम दिशा यानी कि वेस्ट है, ये आपकी वायव्य दिशा यानी कि नॉर्थ वेस्ट है, ये आपकी नॉर्थ यानी कि उत्तर दिशा है, ये आपका ईशान यानी कि देवस्थान है, आपका नॉर्थ और ईस्ट यानी कि जो ईशान कॉर्नर होता है घर का, ये जो भाग रहता है इतना भाग, इसको कहते हैं ईशान कॉर्नर। क्या कहते हैं? ईशान कॉर्नर। ये क्या होता है? ये घर का आपका भाग होता है देवस्थान। वास्तु पुरुष का यहाँ पर सर होता है और इधर पैर होते हैं। घर के अंदर आपको लेटरिन घर बनाना है तो सबसे उपयुक्त जगह कौन सी होगी, इस पूरे वीडियो को देखकर आपको हर एक माइनर पॉइंट समझ में आ जाएंगे। देखिए, ईशान कॉर्नर अपना देवस्थान होता है। देवस्थान का मतलब है कि यहाँ पर वास्तु पुरुष का सर होता है। ये जो स्थान होता है ये हमारे जीवन में नए विचार लेके आता है, वंश वृद्धि करता है और स्मृति का सूचक होता है। अगर आप देवस्थान के अंदर लेटरिन घर यानी कि टॉयलेट का निर्माण, टॉयलेट का निर्माण कर लेते हैं तो वो बहुत ज्यादा गलत होता है, क्योंकि देवस्थान के अंदर अगर आप अपशिष्ट पदार्थ यानी गंदगी का निर्माण कर लेंगे तो आपके जीवन के अंदर काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। तो इस कॉर्नर पर आपको भूलकर भी टॉयलेट का निर्माण नहीं करना है। अब आगे चलते हैं, ये कौन सी दिशा है? ये है आपकी पूरब दिशा। कौन सी दिशा है? पूरब दिशा। पूरब दिशा किसकी होती है? पूरब दिशा हमारे जीवन के अंदर धार्मिकता लेके आती है, प्रतिष्ठा लेके आती है। और प्रतिष्ठा हमें कौन देता है? प्रतिष्ठा देते हैं सूर्य भगवान। ये दिशा होती है सूर्य देव की। तो इस दिशा में कभी भी आपके टॉयलेट यानी कि लेटरिन घर का निर्माण आपको नहीं करना चाहिए। काफी घरों में आपने देखा होगा जिनके ईशान और पूरब दिशा में लेटरिन घर का निर्माण हो रखा है, उन घरों के अंदर बहुत ज्यादा दिक्कतें देखने को मिलती है। यहाँ तक कि दुर्घटना, माइग्रेन या लकवे जैसी भी शिकायतें हो जाती है। तो इन दोनों स्थानों को इग्नोर करना है। उसके बाद में ये कौन सा स्थान आया? ये, ये आया अग्नि कॉर्नर। अग्नि कॉर्नर किसका होता है? अग्नि कॉर्नर शुक्र का सूचक होता है, अग्निदेव का स्थान होता है। ये हमारे जीवन में मेहनत, लगन और इन्वेस्टमेंट को दर्शाता है। तो अग्नि कॉर्नर के अंदर भी आपको अपने लेटरिन घर का निर्माण कभी भी नहीं करना है।
अब जो बीच का ये जो आप स्थान देख रहे हैं, ये है आपका ब्रह्म स्थान। ये स्थान किसको दर्शाता है? ये है, ये आकाश को दर्शाता है। किसको दर्शाता है? आकाश को दर्शाता है। और ये जो स्थान होता है, इसमें कभी भी भूलकर भी अपने लेटिंग घर का निर्माण आप ना करें, वरना आपके जीवन में काफी नेगेटिव रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। अब आप सोच रहे होंगे यहाँ भी नहीं करना, यहाँ भी नहीं करना, यहाँ भी नहीं करना, यहाँ भी नहीं करना, तो करें कहाँ? तो देखिए ये जो आपका पोर्शन आया है, ये आपका आया है दक्षिण दिशा। दक्षिण के बाद में आपकी ये जो इतना पोर्शन रहता है दक्षिण दिशा के बाद में, और फिर ये जो आपका इतना पोर्शन आता है, ये आपका आता है साउथ वेस्ट, यानी कि नैऋत्य कॉर्नर। कौन सा कॉर्नर आता है? नैऋत्य कॉर्नर। ये जो दिशा होती है ये राहु केतु की दिशा होती है। तो इस कॉर्नर में भी आपको अपने लेटिंग घर का निर्माण नहीं करना है। काफी लोगों के ये सवाल रहता है कि सर काफी पुस्तकों में और इंटरनेट पर भी हमने पढ़ा है कि जो आपका नैऋत्य कॉर्नर है वहां पर आप अपशिष्ट पदार्थ त्यागने का स्थान यानी कि लेटिंग घर या टॉयलेट का निर्माण कर सकते हैं। देखिए जो आपका साउथ वेस्ट होता है ना, साउथ वेस्ट क्या होता है? आपका राहु और केतु का स्थान होता है। अगर आप यहाँ पर टॉयलेट बनाते हैं तो आप यहाँ पर एक खड्डा खोदेंगे, खड्डा खोद के अपनी टॉयलेट सीट यहाँ पर सेट करेंगे और कभी भी नैऋत्य कॉर्नर आपका नीचा नहीं रहना चाहिए। इस चीज का विशेष ध्यान रखें। नैऋत्य कॉर्नर घर के अंदर पृथ्वी तत्व होता है, जितना मजबूत और ऊंचा होता है घर के अंदर सुख समृद्धि उसी अनुसार आपके रहती है। जिन घरों के अंदर नैऋत्य कॉर्नर दबा होता है उन घरों की स्थिति बहुत ज्यादा वीक रहती है। जैसा आपके ईशान कॉर्नर में दोष होता है उसी तरह आपका नैऋत्य कॉर्नर में दोष होने पर घर की स्थिति काफी गंभीर रहती है। तो यहाँ पर अपना टॉयलेट बाथरूम ना बनाएं। हाँ, इस स्थान के ऊपर अपना आप टॉयलेट बाथरूम बना सकते हैं। आपको अगर लेटरिन घर का निर्माण करना है तो आप इस स्थान के ऊपर अपने लेटरिन घर का निर्माण कर सकते हैं। उसके बाद में आता है ये स्थान, यहाँ पर भी आप अपने लेटरिन घर का निर्माण कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पर आपने मास्टर बेडरूम बनाया, यहाँ पर आपने क्या बनाया, मास्टर, मास्टर बेडरूम बना दिया यहाँ पे, तो उसका अटैच लेट बाथ आप यहाँ पर इधर दे सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। और इधर भी अपना लेटरिन बाथरूम बना सकते हैं। अब आ गई आपकी ये पश्चिम दिशा और ये आपका आ गया वायव्य कॉर्नर, ठीक है। उसके बाद में ये आपकी आ गई उत्तर दिशा। उत्तर दिशा जो अपनी होती है वो कुबेर, धन और ऐश्वर्य देने वाली होती है। क्या देने वाली होती है? धन, ऐश्वर्य देने वाली ये दिशा मानी गई है। किसकी दिशा है? ये बुध की दिशा है और कुबेर देव की दिशा है। किसकी है? कुबेर देव की दिशा है। इस स्थान में अगर आप अपने टॉयलेट बाथरूम का निर्माण करते हैं तो अनुचित होता है, आप कर्जे के अंदर दब जाएंगे, आपके जीवन के अंदर कर्जा बहुत ज्यादा होगा, आपकी फाइनेंस जो दिक्कतें रहेगी लाइफ के अंदर वो बनी रहेगी और जीवन के अंदर धन संबंधी प्रॉब्लमें लगातार आपके और आपके बच्चों के भी रहेगी। तो इस दिशा को आपको इग्नोर करना है। अब आती है वायव्य दिशा।
वायव्य दिशा के अंदर काफी लोग इस दिशा के अंदर लेटरिन बाथरूम को इग्नोर करते हैं कि नहीं बनाना चाहिए। क्यों नहीं बनाना चाहिए? क्योंकि ये जो वायव्य दिशा होती है ये आपकी भौतिकता, पद, प्रतिष्ठा और संबंध वगैरह को दर्शाती है। लेकिन इस दिशा के अंदर आप यहाँ पर अपना जो ये जो कॉर्नर रहता है, इसके अलावा यहाँ पर ये जो इतना एरिया है यहाँ पर अपना लेटरिन बाथरूम बना सकते हैं। तो आपके तीन जो सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, पहला ये, दूसरी स्थान ये, तीसरा स्थान ये, और यहाँ पर भी कुछ हद तक आप अपना लेटरिन बाथरूम दे सकते हैं। यानी कि इतना जो एरिया है वहां पर आप अपना लेटरिन बाथरूम आराम से बना सकते हैं। यहाँ पर भी अपने लेटरिन बाथरूम का आप निर्माण कर सकते हैं। सबसे जो एकदम ध्यान रखने वाली बात है कि इन स्थानों के ऊपर आपको लेटरिन बाथरूम नहीं बनाना है। अब बात आती है वायव्य कॉर्नर की। कुछ स्थानों के अंदर अगर आप कुछ चीजों को छोड़ दे तो आप वायव्य कॉर्नर के अंदर जो वेस्टर्न सीट वाला लेटरिन बाथरूम है उसका निर्माण कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप इतने स्पेस का यूज करके कर सकते हैं। अगर आपके पास इन स्थानों पर उपयुक्त जगह नहीं है बनाने की, तभी आप वायव्य कॉर्नर में निर्माण करें, अन्यथा आपको फर्स्ट, सेकंड, थर्ड इन्हीं ऑप्शन का निर्माण करना है। तो सबसे जरूरी जो चीज जानने की है वो ये है कि आपका जो वायव्य कॉर्नर है उसके अंदर आपको निर्माण तभी करना है जब आपके पास कोई और ऑप्शन विकल्प ना हो। अगर आपके पास विकल्प है तो आपको इन्हीं स्थान के ऊपर अपने लेटरिन बाथरूम का निर्माण करना है। और निर्माण किन स्थानों पर नहीं करना है, यहाँ पर नहीं करना, यहाँ पर नहीं करना, सूर्य की दिशा में नहीं करना, अग्नि कॉर्नर नहीं करना, क्योंकि यहाँ पर आपकी रसोई आएगी। अगर जिस स्थान पर आप भोजन बना रहे हैं वहीं पर अगर आप अपशिष्ट पदार्थ निकालने का स्थान बना देंगे तो कितना अनुचित होगा, ये चीज आपको भी पता है। और साउथ वेस्ट में भी नहीं करना है। तो इन चीजों को एकदम आपको इग्नोर करना है, एकदम इग्नोर करना है, ध्यान रखें यहाँ पर आपको एकदम इग्नोर करना है। और इन स्थानों पर आप आराम से अपने लेटरिन बाथरूम का निर्माण कर सकते हैं। तो मैंने कोशिश की है आसानी से एकदम आसान शब्दों में हिंदी में आपको अच्छे से समझाने की कहां पर आप अपने लेटरिन बाथरूम का निर्माण कर सकते हैं और कहां पर नहीं। आशा करता हूं दी गई जानकारी आपको उपयुक्त लगेगी। आगे भी इस टाइप की बहुत सी जानकारी आपको मिलेगी कि लेटरिन करते समय आपका फेस किस दिशा में होना चाहिए, सीढ़ियां कितनी होनी चाहिए घर में, कौन सा कलर करें, और काफी नक्शे भी हम लेके आ रहे हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और वास्तु अनुरूप अगर आप प्रॉपर कंप्यूटराइज टू डी वर्क करवाना चाहते हैं तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। पेड सर्विस रहती है, फीस जमा करा के आप वर्क करवा सकते हैं।